So hello guys, good evening. मैं Anurag Dixit आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं Maths By Anurag Dixit में। और हम लोग पढ़ रहे थे Mensuration, और आज उसमें हम लोगों को अगला टॉपिक पढ़ने का एक मौका मिल चुका है, तो उस मौके को गवाएंगे नहीं। और वर्ग और घन पर, यहाँ पर घन होगा, वर्ग और घन पर आधारित प्रश्नों का जो CONCEPT होता है उसको हम लोग आज सीखेंगे। तो सबसे पहले इस क्लास में हम लोग वर्ग और घन को बहुत अच्छे से जानते हैं, समझते हैं कि इसके विषय में क्या-क्या चीज़ें पेपर में जो क्वेश्चन बनते हैं उसमें क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। और उसके बाद जो आठ बजे की क्लास आपको मिलेगी उसमें हम लोग करेंगे बेहतरीन क्वेश्चन वर्ग और घन पर आधारित। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो Mensuration आप लोग पढ़ रहे हो कि ये रेलवे में अभी तक सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला अध्याय बन चुका है, most asked question in railway. अब तक इसमें प्रीवियस ईयर पेपर का अगर आप अध्ययन करेंगे या डेटा उठाकर देखेंगे तीन सौ चौदह क्वेश्चन इससे पूछे जा चुके हैं। और पिछला जो एनटीपीसी और ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था दो हज़ार सोलह और दो हज़ार अठारह का, उसमें आप देखिए तो बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन जो है जो कि Mensuration में वर्ग और घन वाले टॉपिक से पूछे गए हैं। तो मैं आज आपको वो सारे कराऊंगा। उससे पहले हम लोग उसके CONCEPT को समझेंगे, सीखेंगे, जानेंगे और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो गाइज are you ready? शुरुआत की जाए तो चलो भाई, concept of square and cube में हम लोग आगे बढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं square की। square क्या होता है, वर्ग क्या होता है। मेरे सभी मेरे दोस्त जिनको आता है वो भी ध्यान से देखें और जिनको नहीं आता है, शुरुआत हो रही है वो भी ध्यान से देखें, क्योंकि बहुत अच्छी बात है यहाँ पर। वर्ग क्या होता है? एक ऐसा चतुर्भुज होता है जिसकी कि चारों भुजाएं आपस में क्या होंगी, बराबर होंगी। यानी ए बी भुजा जो होगी वो बी सी के बराबर होगी, बी सी होगी सी डी के बराबर, सी डी होगी ए डी के बराबर, सारी भुजाएं बराबर होती हैं। और इसके साथ साथ हर एक कोण जो होता है वो नब्बे डिग्री का होता है। प्रत्येक कोण का मान क्या होता है, नब्बे डिग्री। अब जो मेन बात आती है वो आती है सर इसके डायगोनल्स पे, यानी विकर्णों पर। तो भाई अगर हम विकर्ण की बात करते हैं तो वर्ग के जो विकर्ण होते हैं, मान लीजिए एक विकर्ण हो गया इसका बी डी, और दूसरा अगर हम विकर्ण बना लेते हैं जो कि किसी बिंदु मान लीजिए ओ पर इंटरसेक्ट करते हैं, एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, ठीक है। तो दूसरा विकर्ण है एसी, तो एसी विकर्ण और बीडी विकर्ण भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ये कहलाते हैं इनके विकर्ण। विकर्ण का मतलब वर्ग के एक शीर्ष से डायगोनली विकर्णता टेढ़ा चलते हुए वर्ग के दूसरे शीर्ष को मिलाने वाली रेखाएं विकर्ण कहलाती हैं, ठीक है। अच्छा, थोड़ा आगे और बढ़ते हैं। ध्यान रखना इसके जो विकर्ण होते हैं एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर काटते हैं, यानी एक दूसरे पर लंब होते हैं। तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो कि एसी भुजा जो है वो बीडी भुजा पर लंब होगी, या आप इसका उल्टा भी कह सकते हो कि बीडी भुजा यानी बीडी विकर्ण जो होगा वो एसी पर लंब होगा। इसमें से दोनों बातें ही सही हैं, ठीक।
90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करते हैं और साथ साथ एक दूसरे को अर्धक भी करते हैं, यानी बाइसेक्ट भी करते हैं, आधा भी करते हैं, ठीक है, बाइसेक्ट भी करते हैं। बाइसेक्ट को हिंदी में बोलते हैं अर्धक करते हैं। अर्धक करने का मतलब समझ रहे हैं? अर्धक करने का मतलब यह है कि अगर ओ से सी तक की दूरी जितनी है, क्या बोला मैंने, ध्यान से समझना, मैं लिख दे रहा हूं, ओ से सी की दूरी जो होगी वही दूरी होगी ओ से ए की, ये दोनों दूरियां बराबर होंगी। प्लस साथ साथ इसके साथ साथ ओ से डी तक की जो दूरी होगी और ओ से बी तक की दो दूरी होंगी, ये सारी दूरियां आपस में बराबर होती हैं। यहां से ये दूरी, ये दूरी, ये दूरी और ये दूरी, चारों दूरियां आपस में क्या होती हैं, यानी कि विकर्ण के प्रतिच्छेद बिंदु ओ से चारों शीर्षों के बीच की दूरियां क्या होती हैं, बराबर होती हैं, ठीक। अब जरा हम कुछ और बातों पर बढ़ते हैं विकर्ण की, जरा ध्यान से देखना। सपोज करिए अगर इसकी विकर्ण की ये भुजा मैंने ए मान ली तो ए भी ए होगा, ये भी ए होगा और ये भी क्या होगा, ए। क्यों? क्योंकि भाई वर्ग की तो सारी भुजाएं बराबर होती हैं। अब क्या होता है यहां पर वर्ग का क्षेत्रफल क्या बनता है भैया, वर्ग का क्षेत्रफल जैसा हम लोग पढ़ते आ रहे हैं भुजा गुणे भुजा, यानी कि साइड इंटू साइड पढ़ा है हम लोगों ने, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए इंटू ए का मतलब हो जाएगा ए square, यानी वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या बनता है, भुजा का square. वर्ग का एक और क्षेत्रफल होता है, लेकिन उसकी बात हम थोड़ी देर बात करेंगे, पहले हम इसको समझते हैं, ठीक। अच्छा, एक चीज ध्यान देना, अगर हम वर्ग के विकर्ण की बात करते हैं, विकर्ण की, पूरे विकर्ण की, जिसको हम लोग डायगोनल लिखते हैं, विकर्ण की बात करते हैं, तो हम सभी ने पढ़ा है कि वर्ग का जो विकर्ण होता है भाई वो क्या होता है, वो होता है ए रूट टू, यानी कि भुजा रूट टू, यही तो पढ़ा है, भुजा रूट टू। ये कैसे आता है, तो ये कैसे आता है इसको भी थोड़ा सा समझते हैं। ये डी मतलब विकर्ण लिखा है, ये कैसे आता है इसको भी हम लोग थोड़ा समझते हैं। अगर मैं यहां पर त्रिभुज ए बी और सी को ले लेते हैं, आप कोई भी त्रिभुज ले लेते हो, मैंने कहा कि मैंने एक त्रिभुज ले लिया है, इसी विकर्ण का एक भाग ए बी और सी, ए बी और सी, ठीक है, देखना ध्यान से, ये 90 डिग्री था, ये ए था, ये ए था। तो अगर आप पाइथागोरस लगाएंगे तो पाइथागोरस थ्योरम से ये कितना मिल जाएगा, तो आप कहोगे sir ji A square plus A square बराबर हो जाएगा सर कर्ण का square यानी कि ए सी का square, तो ये बन जाएगा टू ए square बराबर ए सी का square, है ना। अब इस square से इसका square तो खत्म हो जाएगा, लेकिन टू का तो नहीं होगा, तो आप क्या कहोगे ए रूट टू, ये होता है इसका विकर्ण जो हम लोगों ने अभी तक याद किया था। और मेरे ख्याल से अब इसको याद करने की आवश्यकता तो नहीं पड़ेगी आपको। बहुत सुंदर। अब जरा गौर करना मेरे भाई, वर्ग का विकर्ण आ गया ए रूट टू, ठीक है, ये जो विकर्ण था यानी कि ए सी आ गया ए रूट टू, ठीक। अब इसी से अगर हम कुछ आगे बात कर लें तो आप ये कहोगे कि भुजा रूट टू जो होता है वो वर्ग का विकर्ण होता है, डी फॉर डायगोनल होता है कि नहीं होता है। तो अगर यहां से भुजा निकाली जाए तो ये क्या बन जाएगा, डी रूट टू बनेगा या नहीं बनेगा। अच्छा, एक चीज और देखना कि क्षेत्रफल और विकर्ण में संबंध होता है वर्ग में, वो कैसे आता है। तो आपने पढ़ा है कि वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग, यही तो पढ़ा अभी आपने, देखो यही पढ़ के आए, भुजा का वर्ग। तो अगर भुजा हमारे पास ये है तो अब वर्ग का क्षेत्रफल क्या आएगा, तो आप कहोगे सर जी अब हमें इसका square कर देना होगा, इसमें कौन सी बड़ी बात है। यानी कि आप d अपॉन रूट टू का जब square करेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा डी square अपॉन टू। यानी वर्ग का क्षेत्रफल ये भी होता है क्या, विकर्ण का square बटे दो, ये भी वर्ग का क्षेत्रफल ही कहलाता है। इतनी बात तो सबको समझ में आ, आ गई होगी, यस और नो। अच्छा जी, अब एक और महत्वपूर्ण बात इसमें समझने वाली है, वो क्या समझने वाली है उसको समझते हैं कि जब आप ये वर्ग बनाते हो और इसके दोनों विकर्ण एक दूसरे को किसी बिंदु ओ पर काट रहे थे, जैसा आपने देखा था, तो हमारे पास चार त्रिभुज बनते हैं, एक दो, वर्ग के अंदर हमारे पास कितने त्रिभुज बनते हैं, चार त्रिभुज। याद रखना ये चार त्रिभुज कौन कौन से हैं, मैं यहां पर लिख दे रहा हूं। पहला त्रिभुज बन रहा है ओ ए बी, गौर करिएगा सभी लोग। दूसरा त्रिभुज बनता है ओ बी सी, ये वाला दूसरा वाला। तीसरा त्रिभुज बनता है, मान लीजिए हमने कहा कि ओ सी डी, एक त्रिभुज ये बना त्रिभुज ओ सी डी, और चौथा त्रिभुज बना ओ ए डी। ये जो वर्ग के अंदर चार त्रिभुज बनते हैं, कब, जब विकर्ण एक दूसरे को मिलते हैं, तो ये याद रखना कि ये चारों त्रिभुज के क्षेत्रफल बराबर होंगे। क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है, बराबर होंगे। और साथ साथ गौर करिएगा, और साथ साथ ये सारे के सारे त्रिभुज सर्वांगसम भी होंगे और समरूप भी होंगे, ठीक है। ये सारे के सारे त्रिभुज सर्वांगसम और समरूप दोनों होंगे, सर्वांगसम भी होंगे और समरूप दोनों होते हैं सारे के सारे त्रिभुज, ठीक। यानी ये चारों त्रिभुज सर्वांगसम भी होंगे और समरूप भी होंगे। अब मेरे भाई इस पर सवाल कैसे पूछा जाएगा जरा गौर करना। अब हम लोग थोड़ा आगे वाली स्लाइड पर बढ़े, अभी हम लोग वर्ग की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। सवाल कैसे पूछा जा सकता है, जैसे आपसे कहा एक वर्ग के जब दोनों विकर्ण आपस में एक दूसरे को पॉइंट ओ पर इंटरसेक्ट करते हैं, ध्यान से सुनिएगा, तो यदि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल, यदि एक त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या बोला गया, छह वर्ग सेंटीमीटर है। हमने कहा कि वर्ग के अंदर अगर दोनों विकर्ण एक दूसरे को बिंदु ओ पर स्पर्श करते हैं, वर्ग के अंदर दोनों विकर्ण किसी बिंदु ओ पर एक दूसरे को काटते हैं और उसमें से जो चार त्रिभुज बनते हैं, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल यदि, ध्यान से सुनना, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल यदि छह वर्ग सेंटीमीटर है तो तो वर्ग का विकर्ण क्या होगा और परिमाप क्या होगा, विकर्ण और परिमाप बताएं, ये सवाल पूछा गया। ठीक, मान लीजिए तो भाई हमें पता है कि अगर एक त्रिभुज का क्षेत्रफल छह है तो ये भी छह होगा, ये भी छह होगा, इसको अनडाउटेबली आप लिख दोगे ये बिंदु ओ था। ठीक है, तो इसका मतलब वर्ग का क्षेत्रफल है 24 वर्ग सेंटीमीटर, करेक्ट। अच्छा, वर्ग का क्षेत्रफल 24 वर्ग सेंटीमीटर है तो अगर आप इसका वर्गमूल लेते हैं तो ये वर्गमूल क्या आ जाएगा, जिससे आपकी भुजा आ जाएगी। तो आप कहोगे सर जी भुजा जब निकलेगी तो हम लोग ऐसे लिख देंगे रूट ऑफ 24। इसको सर हम ऐसे लिख सकते हैं कि 12 गुणे दो, या फिर इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि 6 गुणे चार। तो इसका मतलब वर्ग की सर जो भुजा आ जाएगी वो भुजा आ जाएगी वर्ग की टू रूट ऑफ सिक्स, भाई चार का दो आ गया, रूट सिक्स बना रहा, ठीक है, आ गया वर्ग की भुजा। अब मेरे भाई अगर वर्ग की भुजा आ गई है आपके पास two root six, two root six, तो वर्ग का विकर्ण नहीं पता चलेगा? पता चलेगा, कैसे पता चलेगा? तो आप कहोगे सर पाइथागोरस भी लगा सकते हैं, या अगर वर्ग का विकर्ण निकालना ही था तो हमें पता है कि वर्ग के क्षेत्रफल और विकर्ण में जो संबंध होता है वो ये होता है, अभी आपने पढ़ा था। तो क्षेत्रफल तो 24 हो गया, तो आप क्या कहोगे 24 गुणे दो बराबर डी स्क्वायर, तो ये हो गया 48। अब जब ये 48 हो गया तो आप इसको कहोगे सर ये डी स्क्वायर के बराबर हो गया, यस और नो, हाँ या ना। तो इस 48 को आप कैसे लिख सकते हो, इस 48 को आप अगर छोटा करके लिखोगे तो आप इसको 12 गुणे चार लिख सकते हो, और 12 को भी आप क्या लिखोगे 4 गुणे तीन गुणे चार, तो ये हो गया डी स्क्वायर। तो डी क्या हो जाएगा, तो भाई डी मेरे भाई ये हो जाएगा कि यहां से एक बार 4 तो बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा रूट थ्री, तो ये विकर्ण हो जाएगा। ठीक, इस प्रकार के सवाल किसमें बनते हैं, वर्ग में। इसी प्रकार के तमाम सारे सवाल बनते हैं। आपको केवल कुछ बातें याद रखनी होंगी जो वर्ग के विषय में ये बातें थी, इसको आपको याद रखना होगा, नोट कर लेना चाहे याद कर लो, ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। ये दोनों बातें जो हैं जिसको मैंने अभी यहाँ पर आपको बताया कि ये दोनों, ये देखो ये तो अमूमन सबको याद रहता ही है कि वर्ग का परिमाप क्या होता है, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, वर्ग के क्षेत्रफल में और वर्ग के विकर्ण में संबंध क्या मिलता है, ये तो सबको याद रहता है। लेकिन जो कुछ बातें होती हैं ये और ये, इसमें आदमी को बहुत कंफ्यूजन हो जाती है और अक्सर वो भूल जाता है। ठीक है, तो इसको आप भूलना नहीं। अब हम लोग बढ़ रहे हैं घन पर, गौर करिएगा भाई, घन क्या होता है? सर घन तो थ्री डी आकृति होती है, बिल्कुल सही है, घन थ्री डी आकृति होती है, लेकिन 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 सुनो सुनो सुनो, जो घन होता है एक्चुअल में ये भी क्या होता है, ये भी एक वर्ग ही होता है, लेकिन ये सिर्फ एक वर्ग नहीं होता है। ध्यान से देखना भाई, अगर ऐसे मैं एक घन बना रहा हूं तो घन क्या होता है, सिर्फ एक वर्ग नहीं होता है, घन कॉम्बिनेशन होता है छह वर्गों का। कितने वर्ग का? छह वर्ग का कॉम्बिनेशन होता है, उसे हम कहते हैं घन, जिसमें इसकी लंबाई, इसकी चौड़ाई और इसकी जो ऊंचाई होती है, इसकी लंबाई ये ऊंचाई कर लो और ये चौड़ाई कर लो, ये इसकी लंबाई, इसकी चौड़ाई और इसकी ऊंचाई सब क्या होती है, आपस में बराबर है। सपोज करिए मैंने ए मान लिया, ठीक है, तो भाई ये भी ए हो गई, यहां भी ए हो गया और ये भी क्या हो गया, ए। अब सर जी ये छह वर्गों का कॉम्बिनेशन कैसे बनता है ये हमको बताइए। हाँ बेटा ये देखिए आप, मेरे सभी मेरे प्यारे दोस्त ये देखें कि ये छह वर्ग कैसे बनते हैं। मैं नाम दे रहा हूं अभी तो, ए बी सी डी। आपको एक वर्ग दिखाई दिया ए बी सी डी, ध्यान से देखो, एक वर्ग ए बी सी डी दिखाई दिया, तो यहां पर लिखिए पहला वर्ग जो है वो ए बी सी डी है। अब देखना आप छह वर्ग कैसे दिखाई देंगे। इस वर्ग का जो ऊपरी छत वाला हिस्सा है, अब इसके ठीक विपरीत देखो तो यहां पर आपको दिखाई देगा इस डी के बाद ई एफ जी और एच, तो दूसरा वर्ग अपने पास क्या आ गया, ई एफ जी एच। ये छत हो गई और ये जो हो गया ये हो गई जमीन यानी कि धरातल, ठीक, क्लियर इतनी बात, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया। अब देखिएगा आप तीसरा वर्ग कहां से आपको दिखाई देगा। तीसरा वर्ग देखो ये A D G E F G H होगा ये, ठीक है, जी एच। तो एक तीसरा वर्ग कहां दिखाई देगा, ए डी जी एच। तीसरा वर्ग दिखाई दिया हमको A D G H, A D G H. ये कौन सा भाग है, ये लेफ्ट वाला भाग है, ये लेफ्ट वाली दीवार है। आप ऐसे समझो कि एक कमरा बना उसमें ये लेफ्ट दीवार है, और ठीक इसके अपोजिट जब जाओगे तो बी ई एफ ई, कौन सा वर्ग दिखाई दिया, B E F E, B E F E, ये राइट दीवार हो गई, ठीक है, ये राइट दीवार हो गई। अब आप कहोगे सर जी चार वर्ग दिख गए, पांचवा छठा कहाँ है? ठीक है, पांचवा छठा भी देखो, अब ध्यान से देखना, पांचवा और छठा वर्ग भी आपको दिखाते हैं। देखिए पांचवा वर्ग कहां मिलेगा, पीछे वाली दीवार, कौन सी, ए बी ई और एच। ये वो दीवारें होती हैं जो चोर उचक्कों से घर को सुरक्षित करती हैं, ठीक है, आसपास तो घर भी बन जाते हैं। <laughs> तो छठा वर्ग, पांचवा वर्ग कहां दिखाई दिया, ए बी एच ई।
ये पीछे की दीवार है, ठीक है। और अब देखिए इस पीछे की दीवार के सामने अब जिसमें गेट लगता है, ये फ्रंट वाली दीवार है जिसमें दरवाजा होगा, ठीक है। तो ये दीवार हो गई D E F G, D E F G, ये हो गई आगे की दीवार, ठीक है। तो इस प्रकार से कितने वर्ग बने, आप देख रहे हैं कि एक घन में छह वर्गों का काम हुआ और ये छह वर्ग सारे के सारे क्या होंगे, बराबर लंबाई चौड़ाई वाले होंगे, क्योंकि वर्ग है तो लंबाई चौड़ाई बराबर होनी है। भाई अगर ये सामने की दीवार ए की है तो ये वाली भी ए की होगी, अगर ये ए की है तो ये भी ए होगी, ये ऊंचाई ए है तो ये ऊंचाई भी ए होगी, फिर ये ऊंचाई भी ए होगी, फिर ये ऊंचाई भी ए होगी, फिर ये ऊंचाई तो ए है ही है। अब देखो अगर ये दीवार ए है तो ऐसा तो नहीं कि जमीन कम चौड़ी ऊपर ज्यादा चौड़ा है ना, आप समलम तो बना नहीं रहे हो, तो ये भी ए हो गया, ये ए हो गया तो ये भी ए हो जाएगी, ये भी ए हो जाएगी, यानी हर एक दीवार कितनी हो जाएगी, हर एक दीवार एक ही हो जाएगी। इसलिए तो अब सबसे पहले बात होती है कि सर जी घन में आयतन होगा। हाँ बिल्कुल होगा, क्यों? क्योंकि सर घन तो थ्री डायमेंशन होती है, इसमें लंबाई भी होती है, चौड़ाई भी होती है, ऊंचाई भी होती है, बिल्कुल होती है। तो भाई किसी भी आकृति का आयतन क्या होता है, L into B into H, जिसमें L भी A था, इसकी लंबाई भी A थी, चौड़ाई भी A थी और ऊंचाई भी A थी, अर्थात घन का आयतन क्या होता है, भुजा का cube. बोलो ठीक है, ठीक है इतनी बात। अब घन में अगर हम क्षेत्रफलों की बात करते हैं तो घन में दो प्रकार के क्षेत्रफल बनते हैं, कौन कौन से? एक बनता है टोटल सरफेस एरिया, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। क्या कहते हैं? संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। ये क्या होता है सर जी? अब जैसा आपको पता चल रहा है कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी अगर इस पूरे घन का आपको क्षेत्रफल निकालना है तो आप क्या कहोगे? आपने ये देखा कि ये जो पूरा घन है ये कितने वर्गों से मिलकर बना था, तो आपने कहा सर जी छह वर्ग से मिलकर ये बना था। तो एक वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, ए square, तो छह वर्गों का क्या होगा, तो छह वर्ग का क्षेत्रफल होगा सिक्स ए square, यानी सिक्स इंटू भुजा का square जब करते हैं तो किसी भी घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल प्राप्त होता है, राइट? क्लियर है इतनी बात? अच्छा बहुत बढ़िया। अब हम बात करते हैं इसके कर्व सरफेस एरिया की, यानी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल की, ठीक है, समझ पा रहे हैं ना सभी लोग? कर्व सरफेस एरिया, इसको हिंदी में हम लोग बोलते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। सर जी ये क्या होता है, जरा ध्यान से सुनना। जब किसी भी आकृति में उसकी छत और उसके आधार को छोड़ दिया जाता है, सपोज आप जिस कमरे में बैठे हो, ध्यान से सुनना सब, जिस कमरे में आप बैठे हो इसको भूल जाओ थोड़ी देर, उस कमरे में अगर सिर्फ चारों दीवारें ली जाएं, छत को और इस धरातल को, जमीन को छोड़ दिया गया, तो चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होगा वो क्या कहलाता है, वही कहलाता है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो चार वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आप ऐसे समझ सकते हो कि चारों दीवारों का क्षेत्रफल, यानी किसको किसको छोड़ा गया है? आपने कहा सर जी छत छोड़ दी गई है और धरातल छोड़ दिया गया। अब चार दीवारें हैं, यानी कि ये चार वर्ग से मिलकर बनेगा, तो एक वर्ग का क्षेत्रफल तो ए square होता है, तो चार वर्गों का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, फोर ए square. यानी कि घन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या बनता है, घन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बनता है फोर ए square. क्यों बनता है ये भी आप जान लिया, ठीक। अब एक बात आती है, इसमें कभी-कभी पूछा जाता है, कोर पे बात की जाती है, कोर या जिसको आप हिंदी में कहते हो किनारे। इस पर सवाल आजकल आ, मिलने लगे, मैंने देखा था कि इस पर सवाल मिले हुए हैं, ग्रुप डी में आए हुए हैं। कोर यानी किनारे। आपसे अगर पूछे कि जिस कमरे में आप बैठे हो उसमें कितने किनारे हैं, किनारे मतलब समझ रहे हैं, किनारे का मतलब होता है जहां पर दो दीवार मिलती हैं, जिसको मिस्त्री को बनाने में सबसे ज्यादा टाइम लगता है। अब आप ऐसे समझो, धार कोर जिसे कहते हैं, जब दो दीवारें, जैसे एक ये दीवार आई एक ये दीवार आई, जहां पर मिली, तो ये जो कोना होता है जिसको मिस्त्री को बनाने में सबसे ज्यादा समय लगता है उसी को कहते हैं किनारे। तो किसी घन में कितने किनारे होंगे ये आपको बताना है। तो भाई घन में किनारों की संख्या होती है बारह, याद रखना, चार ऊपर चार नीचे, आठ हो गए, फिर दो ये दस हो गए, दो ये बारह हो गए। तो घनों में किनारों की संख्या होती है बारह, याद रखिएगा, इस पर सवाल पूछे जाते हैं, केवल इतनी बात आप अभी याद रखना। अगर शीर्ष पूछता है कि घन में शीर्ष कितने होते हैं, तो आप बताइए घन में शीर्ष, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वर्टिसेस, घन में कितने शीर्ष होते हैं? देखिए घन में शीर्षों की संख्या होती है आठ। कौन कौन से? एक, दो, तीन, चार, फिर ये पांच, फिर ये छह, फिर ये सात, फिर ये आठ। तो घन में शीर्ष कितने होते हैं? आठ। आपका जवाब होगा आठ शीर्ष होते हैं, ठीक है। ये तो एक बात थी। अब जरा एक और पॉइंट लेते हैं हम लोग घन पर, क्या पॉइंट लेते हैं जरा देखना ध्यान से। इसको थोड़ा सा रफ करते हैं, ठीक है। रफ क्या करना, अच्छा यहाँ भी आ गया। इसको थोड़ा सा हम लोग रफ कर लेते हैं ताकि अपने पास जगह हो जाए और हम और थोड़ी सी चीज जो बची है इसकी वो हम आपको बताएं, ठीक है। हम्म हम्म देखिए अब हम आपको बताने जा रहे हैं घन के विकर्ण के विषय में। तो ये घन था अपने पास, ध्यान से देखना सभी लोग, घन के विकर्ण के विषय में ये कैसे आता है, क्या होता है, ठीक है। आप सभी ने अभी तक इसको केवल याद किया होगा, लेकिन आज से आपको ये याद करने की जरूरत नहीं, आप ये समझ जाओगे कि ये क्यों आता है। घन का विकर्ण क्या होता है? घन के किसी एक शीर्ष से अगर हम दूसरे शीर्ष को मिला देते हैं, सपोज करिए कुछ इस तरीके से अगर हम मिला देते हैं, तो ये मिलाने पर जो रेखा बनती है, सपोज करो यहाँ ए पॉइंट है, यहाँ पर लेट से कि ये सी पॉइंट है, तो जो ए सी दिख रहा है ना आपको, ए सी, यही घन का क्या है, विकर्ण है। तो इस विकर्ण को हम लोगों ने अभी तक पढ़ रखा है कि ये भुजा रूट थ्री होता है, यानी कि ए रूट थ्री होता है। अगर हम घन की भुजा ए मान लेते हैं तो ये क्या कहलाता है, ए रूट थ्री। लेकिन ये ज्यादातर बच्चों को नहीं पता होता कि ये आता कैसे है। तो देखो हम इसको ये बता देते हैं, हालांकि इसकी जरूरत नहीं है लेकिन फिर भी हम आपको बताते हैं, जरा गौर से करिएगा। आप नीचे वाले धरातल का जो आपको जमीन दिख रही है, आप वो वाला square ले लो। तो भाई ठीक है, नीचे वाला square सर जी आपने कहा है तो हम लिए ले रहे हैं, बना लेना अलग से, इसमें कौन सी बड़ी बात है। ये लीजिए सर, नीचे वाला square बन गया, ठीक है। नीचे वाले square में ये जो एडी डंडा था, इस एडी डंडे को बना लीजिए ऊपर की तरफ, जो ये ऊंचाई थी ना एडी, ये डी था, ये ए था सर, ये, ये भी बना ली। अब जैसे ये मिला था जरा वैसे ही मिलाइए, मिल गया। यहाँ पर ये सी पॉइंट था, इसको बी कर लीजिए, इसको ई कर लीजिए, ठीक, ऐसे मिला लिया। अच्छा अब सर जी ये तो पता चल गया कि ये 90 डिग्री पर खड़ा होगा, ये तो बात पक्की हो गई। लेकिन सर अगर हमें ये पता चल जाएगा तो हमें आधार भी पता चल जाएगा। अच्छा ये जो सीडी भुजा दिख रही है मेरे दोस्त, ये सीडी भुजा जो होगी वो नीचे वाले वर्ग के लिए उसका क्या कहलाएगी, नीचे वाले वर्ग के लिए सीडी भुजा उसका विकर्ण कहलाएगी। तो अगर ए भुजा वाला वर्ग था तो ये विकर्ण क्या होगा, आप कहेंगे सर ए रूट टू। अच्छा ये ऊंचाई भी कितनी थी, ए थी, सबको पता है। अब पाइथागोरस लगानी रह गई तो क्या मिलेगा पाइथागोरस लगाते ही कि सर ए square प्लस फिर ए रूट टू का होल square और ये बराबर सर मिल जाएगा ए सी का square घन के विकर्ण के लिए। तो सर ये तो ए square हो जाएगा। अच्छा सर यहाँ हमको मिल जाएगा ए square और ये रूट टू का square टू हो जाएगा और ये बनेगा ए सी square, बनेगा या नहीं बनेगा? हाँ सर बन जाएगा। ये बन गया भाई थ्री ए square और यहाँ पर आया ए सी square. अब जब आप square root की बात करोगे तो तीन का तो square root निकलता नहीं है, तो तीन की जगह क्या आ जाएगा रूट थ्री, और ए square का वर्गमूल क्या हो जाएगा ए। तो ये वर्ग घन का जो विकर्ण होता है इसीलिए आता है रूट थ्री ए, यानी कि ये जो होता है ये होता है ए रूट थ्री यानी भुजा रूट थ्री। इसलिए घन के विकर्ण को हम लोग क्या कहते हैं, भुजा रूट थ्री। बोलो ठीक है। अब जरा मेरी बात ध्यान से सुनना, इस घन पर जो मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अक्सर पूछा ही जाता है, वो पूछा जाता है। कैसे पूछा जाता है, कहता है कि आपके पास तीन घन है जिसमें से एक घन की भुजा 6 सेंटीमीटर, एक घन की भुजा 4 सेंटीमीटर, एक घन की भुजा 3 सेंटीमीटर है। इन तीनों घनों को से एक नया घन बनाया गया है, तो उस नए नया घन बनाया गया तो उस नए घन का आयतन क्या होगा। हमेशा याद रखना, जब कुछ घनों से नया घन बनाया जाए या एक बड़े घन से कई छोटे-छोटे घन बनाए जाएं, तो हमेशा याद रखना जब घन को पिघलाने की प्रक्रिया होती है, घन जब पिघलाया जाता है, ये नोट पॉइंट है लिख लेना, घन जब पिघलाया जाता है तो उसका हमेशा आयतन पिघलता है। उसका क्या होता है? आयतन पिघलता है, ठीक है। जैसे हम आपको थोड़ा सा समझाते हैं, आयतन पिघलता है। जैसे आप सोना, आप एक जंजीर पहनते हो, ठीक है, जंजीर मतलब चेन पहनते हो, आयतन पिघलता है। आप एक चेन पहनते हो, चेन है दो तोले की, सपोज करिए सोने की दो तोले की चेन है, हालांकि बहुत महंगी आएगी <laughs> लेकिन मान लो अस्सी नब्बे हजार की अब बनेगी दो तोले की चेन। तो आपने कहा नहीं सर हम ऐसा करेंगे, हम इस दो तोले की चेन को नहीं पहनेंगे, हम क्या करेंगे, हम सर दो भाई हैं तो हम एक एक तोले की दो चेन बनवाएंगे। तो जब आप सुनार के पास जाओगे तो सुनार उस सोने की यानी जंजीर का आपका क्षेत्रफल नहीं पिघलाएगा। क्षेत्रफल क्या होता है, जैसे आपने जंजीर मेज पर रखी तो मेज पर उसने जितना एरिया घेरा वो उसका क्षेत्रफल होगा। लेकिन जब आयतन की बात होती है तो आयतन क्या होता है, आयतन वो भाग होता है जो कि उस चीज को बनाने में लगा हुआ है, उस चीज को बनने में क्या हुआ है, लगता है, ठीक है, वो कहलाता है आयतन। या कोई चीज उस पर्टिकुलर चीज में फंसी हुई है, जैसे ग्लास में पानी भर दिया या कमरे में हवा भर दी या फुटबॉल में हवा भर दी, ठीक है, तो ये कहलाएगा आयतन। खून की बोतल हो गई, उसमें खून भरा है तो ये कहलाएगा आयतन, ठीक है। तो किसी वस्तु की जो क्षमता होती है, कंटेनिंग कैपेसिटी होती है, रखने की क्षमता, या जिस वस्तु, कोई वस्तु किसी चीज से बनी हुई, सोना हो गया, चांदी हो गई, प्लेटिनम हो गया, तो पिघलाने में उसका पूरा का पूरा आयतन पिघलाया जाता है और आयतन पिघलाने के बाद चीजों को ब्रेक किया जाता है, जोड़कर एक नई चीज बनाई जाती है। इस बात को याद रखना, इस पर बहुत क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। घन से इस CONCEPT पर बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। ये cube होता है, cube से इस मेल्टिंग CONCEPT पर, यह है cube का मेल्टिंग CONCEPT, ठीक है, cube का मेल्टिंग CONCEPT यानी कि जब घन पिघलाया जाएगा, ये घन और घनाभ दोनों के लिए ही होता है, ऐसा नहीं कि घन के लिए, दोनों के लिए होता है। तो क्या पढ़ा आपने, आपने अभी तक ये जानकारी ली, हाँ अभी तक आपने ये पढ़ा कि वर्ग क्या होता है, वर्ग का विकर्ण क्या होता है, चीजें क्या होती हैं, घन क्या होता है, घन का विकर्ण क्या होता है, आयतन क्या होता है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। अब ये सारी चीजें आप एक बार रिवाइज कर जाना, और आठ बजे की क्लास से पहले जब ये सारी चीजें आप रिवाइज करके बैठोगे ना तो उस क्लास को करने में आपको बहुत आनंद आएगा। और प्लीज यार, मैंने आपसे कल भी पूछा था, फिर से आपसे आज एक बार पूछ रहे हैं कि सभी लोग जल्दी जल्दी से ये बता दिया करो कि लाइव क्लास की टाइमिंग क्या रहेगी। मैं छह बजे करने की एक क्लास सोच रहा हूँ लाइव क्लास, तो आप लोग बताइए कि छह बजे की लाइव क्लास सही रहेगी, और ये लाइव क्लास आपको एज सुन एज पॉसिबल मिलने लगेगी, ठीक है। आठ बजे की क्लास में आप सभी की उपस्थिति को मैं चाहता हूं, अनिवार्य चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि आप लोग अपने यार सिलेक्शन को लो यार, ठीक है। तो प्लीज़ यार पढ़ाई करो और क्लास को थोड़ा सा ज़्यादा से शेयर करो। आपके दोस्त, कई लोग ऐसे हैं जो कि पैसों की किल्लत की वजह से पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। मेरा एक टारगेट है, मेरे पास भी इस वक्त पैसा नहीं है, लेकिन मैं इस टारगेट को बना के चला हूं, मैं अपनी जेब से पैसा लगा रहा हूं ईमानदारी से।
आप जान रहे हो खर्चा बहुत होता है, ठीक है। मैं अपनी जेब से पैसा लगा रहा हूं सिर्फ इसलिए कि आप तक मैं शिक्षा को पहुंचा सकूं, उन बच्चों तक पहुंचा सकूं जहां तक ये बात नहीं पहुंच पाती, जहां पर लोग सिर्फ चूस रहे हैं पैसा। तो मैं चाहता हूं कि आप सभी लोग अगर मन बनाते हैं पढ़ने का तो प्लीज़ पढ़ें, ठीक है। चलिए मिलते हैं आठ बजे वाली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, bye bye, take care, bye bye.